उसके बाद फिर देखिए हम डिसऑर्डर की बात करें तो डिसऑर्डर में देखिए वर्निकी इंसेफेलोपैथी हमको देखने को मिलता है। तो देखिए वर्निकी इंसेफेलोपैथी में क्या है, हमारा वर्निकीज एरिया ये है, ये एरिया इफेक्ट हो जाएगा। तो वही है कि वर्निकी इंसेफेलोपैथी हमको देखने को मिलती है और वर्निकी इंसेफेलोपैथी में हमको देखने को मिलेगा acute reversible life threatening neurological condition. Acute रहेगा, रिवर्सिबल रहेगा और लाइफ थ्रेटनिंग रहेगा और ये न्यूरोलॉजिकल कंडीशन है ये सारी। और इसके सिम्टम देखिए क्या होंगे, तो सिम्टम देखिए यहाँ पे चार सिम्टम दिए गए हैं। कन्फ्यूजन, ऑप्थेल्मोप्लेजिया देखने को मिलेगा, निस्टिग्मस जिसको हम कहते हैं, और ये एट्रेजिया। तो ये इसके हैं, इसको हम ट्रायड में भी दिखाते हैं। तो देखिए कन्फ्यूजन, ऑप्थेल्मोप्लेजिया, इसमें निस्टिग्मस भी आ जाता है और उसके बाद ये हमारा एटेक्सिया है, ठीक है। तो ये हमको सिम्टम देखने को मिलते हैं वर्निकी इंसेफेलोपैथी में। और कॉर्सकॉफ सिंड्रोम भी हमको देखने को मिलेगा। और ये कॉर्सकॉफ सिंड्रोम क्या होता है, इसमें जो मेमोरी जनरेट करने वाले न्यूरॉन्स हैं वो अफेक्ट हो जाते हैं और इरिवर्सिबल इफेक्ट होते हैं। तो वही देखिए यहाँ पे बताया गया कि amnestic disorder due to chronic alcohol over use. तो ये एमनेस्टिक डिसऑर्डर है और होता क्यों है, क्रोनिक अल्कोहलिक ओवर यूज़ की वजह से होता है। और प्रेजेंट विद कन्फेबुलेशन, तो कन्फेबुलेशन हमको देखने को मिलेगा, यानी जिसको होगा वो कुछ भी ख्याली बातें करेगा, ठीक है। तो उसी को हम बोलते हैं कन्फेबुलेशन। तो कन्फेबुलेशन देखने को मिलेगा, पर्सनालिटी चेंजेस देखने को मिलेंगे, पर्सनालिटी में चेंजेस आ जाएंगे और मेमोरी लॉस देखने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे भी ट्रायड देखने को मिलेगा, कॉन्फेबुलेशन, पर्सनालिटी लॉस और उसके बाद मेमोरी लॉस, और ये मेमोरी लॉस परमानेंट होगा। और उसके बाद फिर देखिए यहाँ पे वर्निकी कॉर्सकॉफ सिंड्रोम, तो देखिए वर्निकी कॉर्सकॉफ सिंड्रोम देखिए इन्हीं दोनों से मिलकर बनता है। और इसमें देखिए medial dorsal nucleus of thalamus, तो थैलेमस का मीडियल डोर्सल न्यूक्लियस ये जो होता है डैमेज हो जाता है, मेमोरी बॉडी भी डैमेज हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, presentation in combination of Wernicke encephalopathy and Korsakoff syndrome. तो अब यहाँ पे वर्निकी इंसेफेलोपैथी और कॉर्सकॉफ सिंड्रोम ये दोनों के प्रेजेंटेशन हमको देखने को मिलते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ वर्निकी एरिया से जो सिग्नल आते हैं मेमोरी बॉडी के ही थ्रू आगे जाते हैं। तो यहाँ मेमोरी बॉडी भी जब इफेक्ट हो जाएगी थैलेमस में, तो इसकी वजह से वर्निकी इंसेफेलोपैथी और कॉर्सकॉफ सिंड्रोम दोनों के कॉम्बिनेशन हमको देखें, देखने को मिलेंगे, जिसको हम बोलते हैं वर्निकी कॉर्सकॉफ सिंड्रोम। उसके बाद अगला कंडीशन क्या है, तो देखिए ड्राई बेरी बेरी और वेट बेरी बेरी। तो देखिए ड्राई बेरी बेरी में क्या होता है, पॉलीन्यूरोपैथी हमको देखने को मिलता है। बहुत सारे न्यूरॉन जो होते हैं उनमें पैथोलॉजिकल कंडीशन जनरेट हो जाती है, ये हुआ। और सिमेट्रिक मसल वेस्टिंग, तो सिमेट्रिक मसल वेस्टिंग हमको देखने को मिलती है, दोनों तरफ से मसल के डिजनरेशन शुरू हो जाते हैं सिमेट्रिक कंडीशन में। ये हो गया हमारा ड्राई बेरी बेरी में। और उसके अलावा वेट बेरी बेरी की हम बात करें तो देखिए वेट बेरी बेरी में हाई आउटपुट कार्डियक फेलियर देखता, देखने को मिलता है। और हाई आउटपुट कार्डियक फेलियर क्यों देखने को मिलता है, due to systemic vasodilation. Systemic vasodilation हो जाएगा, जिसकी वजह से कार्डियक आउटपुट तो ज़्यादा होगा लेकिन ये प्रॉपर फ्लो नहीं हो पाएगा और जितना डिमांड होती है बॉडी को जहाँ जहाँ वहाँ नहीं हो पाएगा, क्योंकि वैसोडाइलेशन हो गया। इस वजह से कार्डियक आउटपुट जो हमारा पाँच लीटर पर मिनट है, ये पाँच लीटर पर मिनट से ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन फिर भी हमारी बॉडी की जो ऑक्सीजन डिमांड है, जो नीड है, वो पूरी नहीं होगी। तो इसी वजह से हाई आउटपुट कार्डियक फेलियर हमको देखने को मिलेगा। और इसमें देखिए कैसे याद रख सकते हैं, तो स्पेल बेरी बेरी एज, तो बेरी बेरी को हम बेरी मतलब आई की जगह हम वन पढ़ लें तो बेरी बेरी, तो देखिए to remember vitamin B one, तो हमको याद हो जाएगा कि विटामिन बी वन की डिफिशियंसी से बेरी बेरी होता है। तो यहाँ पे आई की जगह वन हम पुट करेंगे तो इससे हमें याद करना आसान हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे बात किया विटामिन बी वन की, इसको थायमीन भी बोलते हैं, फंक्शन की बात की तो ये सेवरल डिहाइड्रोजन एंजाइम में कोफैक्टर की तरह काम करता है और ये चार मेन एंजाइम जो है उसकी हमने बात की यहाँ पे, और ये चारों ये हैं और उसको हमने यहाँ पे देख लिया। और उसके अलावा डिफिशियंसी की कंडीशन में क्या होगा, एटीपी डिप्लेशन देखने को मिलेगा और ये ग्लूकोज इन्फ्यूजन की कंडीशन में और ज़्यादा वॉर्स हो जाएगा, क्यों, वो हमने बात किया। और डेक्सट्रोज देने से पहले थायमीन क्यों दिया जाता है ये हमने बात किया, ताकि वर्निकी इंसेफेलोपैथी के रिस्क कम हो जाए। और इसकी डायग्नोसिस कैसे की जाती है ये हमने बात किया। और उसके बाद हमने डिसऑर्डर्स की बात की, वर्निकी इंसेफेलोपैथी, कॉर्सकॉफ सिंड्रोम की, और इन दोनों का कॉम्बिनेशन हमको देखने को मिलता है वर्निकी कॉर्सकॉफ सिंड्रोम में। और ड्राई बेरी बेरी, इसमें पॉलीन्यूरोपैथी और सिमेट्रिक मसल वेस्टिंग देखने को मिलता है। और वेट बेरी बेरी, इसमें हाई कार्डियक आउटपुट फेलियर हमको देखने को मिलता है।